Welcome back to another video, सुबास से मुझे DM सारे इसी से लेटेड, यहाँ पे एक pop-up आ रहा होगा Instagram पे आपको जैसे आप Instagram की profile पे जाते हो Manage your business on Facebook and Instagram in one place, right? Reply to message, comment, manage ads and schedule content for Facebook and Instagram in meta business suit अब यह क्या है, यह कैसे हटेगा, हटाना भी है कि नहीं हटाना है, क्या करना है, इसके इसका detail में बात कर लेते हैं तो उसके लिए आपको वीडियो को end तक ज़रूर देखना है ताक कि आप सारी चीजे detail में समझ जाए चोटी चीए वीडियो रखेंगे, क्योंकि बहुत जादा कुछ है भी निसमें बताने का, करें सार्ट तो यह है Meta Business Suite, अब आपको पहले एक application डाउनलोड करने के लिए बोलेंगे, जैसे आप Get this Meta Business Suite पर tap करोगे, तो आपको यह redact कर देगा आपके Play Store पर या फिर आपके App Store पर, तो मैं Play Store पर यहां से जा रहा हूं और यहां से इस application को डाउनलोड कर लेते हैं, यह वारी application है Meta Business Suite, मैंने अभी uninstall कर दी थी, वापस री-install कर लेते हैं अब इसका पते क्या है, यह बोल रहा है कि Instagram का आपने creator page देखा होगा, ऐसी जैसे Instagram, Instagram का आपने creator page जो, मतलब जहां पर insights वगरा सारे चीज़ आते हैं और वहां पर हम अपने insights देखते हैं, हम अपना content schedule करते हैं, सारी चीज़े करते हैं, and same way जैसे हम लोग Facebook creator होता है, जो creator studio Facebook का, आप for example ले लो YouTube studio, YouTube studio में सारी चीज़े होती है, सब कुछ हम वहीं से अपनी video upload कर सकते हैं, वहीं से schedule कर सकते हैं, वहीं पर अपने insights देख सकते हैं वहीं पर हम सारी जितनी भी चीज़े होती है, मतलो कितना revenue हुआ है, कितना सब कुछ, तो वहां पर हम एक प्लेस पर देख सकते हैं, अब मेटा ने Instagram पर Facebook को combine करने के लिए कि यार, already इनको बहुत ज़्यादा loss हो रहे है, क्योंकि bonus में भी इसको बहुत ज़्यादा loss हुआ थ तो इस वजय से अब यह सारी चीज़ें ज्यादा complicated नहीं करना चाहरे है, अब यह चाहरे है कि Facebook का भी business और Instagram का भी business हम एक जगह करते हैं, तो यहां से मैं यह application डाउनलोड कर लिए, अब यह बोलेगा कि आप अपने Instagram को भी और अपने Facebook को भी, आपके phone में दोना application होनी चीए एक जगह कर दो, अगर आपने Facebook नहीं यूज करते हैं, तो पर आपके काम की भी नहीं है, तो मैं यहां पर continue कर लेता हूँ, और यह मुझे लॉग इन करने के लिए बोलेगा दोनों को, दोनों को connect करो, और दोनों की चीज़ें यहां पर हम देख सकते हैं, मैं आपको दिखा के लिए हम काट देते हैं, देखो, यहां पर हम मेरे दोनों आ गए, राज चौदरी मतला मेरा Instagram भी आ गया, मेरा Facebook भी connect हो गया, यहां पर यहां पर मैं insights है, तो यह ने मेरे दिखा दिखा दिये हैं, कि Instagram पर follow इतने, Facebook page जो है, यह page के लिए, Facebook page जब हम मनाते हैं, जैसे मैंने अपना upcoming world page बना रहा है, Facebook पर, मैं उस पर real will नहीं डालता हूँ, अगर मैं डालूंगा, तो page ही हो गया, यहां पर Facebook की profile यहां पर connect नहीं होगी, connect होगा Facebook का business page, Instagram का जो page है, जैसे हमने Instagram पर profile बनारी kind of page है, वो creator page रेखता है, ऐसे यहां पर Facebook का creator page है, क्योंकि तब ही वहां पर follow button मिलता है, अगर एक profile बनाएंगे तो हमें send friend request type का होता है, लेकिन यहां पर हमें follow option मिलता है, that means Facebook का page ही हो, and page यहां पर connect हो जाएंगे, अब दोनों आपस में, okay, अब हम सारी चीज़ें यहां पर देख सकते है, for example, मैं यहां से अपनी reel भी post कर सकता हूं, यहां से story भी post कर स करता हूं, और वो दोनों जगे post हो जाएंगे, अब जैसे sharing के लिए नहीं होती थी, share to other app, वो वाला option यह हटा देंगे, कुछ time बाद अब यही होगा, कि हम सारा content अपना एक जगे से schedule कर सकते हैं, कुछ time पर हो जाएगा, meta की जैसे WhatsApp भी है, तो WhatsApp का भी कोई page यहां पर connect कर द जो post है वो भी आपको देखने हैं, suggestions भी आपको देखने हैं, आप तो आप चलाओ गई, लेकिन वो सारी चीजे जो आप post करते हो, जो उस पर comment आते हैं, और जो उससे revenue बनता है, जितने लोगों ने वो देखिया, सारे insights हम यहां पर देख सकते हैं, बस, और कुछ नहीं है, म सारा content यहां पर हम लोग देख सकते हैं, अभी यहां पर आनी रहा है, दीरे-दीरे, feed पर आजाएगा वो अपने आपी, Facebook की feed यह री, Instagram की grid यह री, ओके, तो कहां post करना है, कैसे post करना है, किसके सारे tags आप यहां पर हम देख से पाएंगे, अभी हो नी रहा है, बचे दीरे- content पर है, कौन्चे नहीं है, content यह सारी चीज़ है, last 28 days का, audience size हो है, यहां पर पूरा insights में, मतलब Instagram और Facebook दोनों का लगा के, okay, यह मेरे message है, मेरे comments भी यहां पर आजेंगे, क्योंकि मैं mainly active हूं Instagram पर तो यहां maximum चीज़े Instagram की दिखा रहा है, अब यहां पर यह यह चीज़े हम कर सकते हैं, हम यहां पर add से ला सकते हैं, हम यहां पर अपने content प्लान कर सकते हैं, हम अपने appointment अगर किसी के साथ, अगर fix करने हैं, यहां से हम insights कर सकते हैं, सारे insights जैसे कि मैं already आपको दिखा चुका हूं, Instagram की भी आजेंगी, हम पर Facebook की भी आजेंगी, new Facebook page like, Instagram followers, आप यहां पर, अपने business space को connect कर सकते हैं, हम उनके सारी चीज़े देख सकते हैं, और कुछ भी नहीं है, मुझे नहीं लगता है, इसकी जरूरती, जो चल रहता है, काफी smooth चल रहता है, लोग अपना काम कर रहते, Facebook वाले अलग कर रहते, Instagram वाले अलग कर रहते, आपका Facebook account नहीं है, या फिर आप Instagram पर नहीं है, दोनों में से किसी एक application पर नहीं है, तो आपके किसी भी काम के नहीं है, तो install करनी है, कर लेना, नहीं करनी है, कोई दिक्कत भी नहीं है, आपको पता लग गया होगा, डेटेल में मैंने सारी चीज़े बता दिये, आपको समझ आईए, तो comment box में yes या no ज subscribe नहीं क्या, hit the subscribe button, thank you so much